हफ्ते गुजरे हैं। शरद पवार की बेटी और कद्दावर नेता सुप्रिया सुले ने कहा था कि पंद्रह दिनों के अंदर दो सियासी धमाके होने वाले हैं। शरद पवार की आज की घोषणा ने सुप्रिया सुले के बयान पर मुहर लगा दी है। लेकिन अब सवाल यह है कि शरद पवार के बतौर पार्टी अध्यक्ष इस्तीफा देने के बाद NCP का अगला बॉस कौन होगा? देखते अंदर की बात में।
2024 आम चुनाव से पहले NCP बॉस शरद पवार ने एक सियासी गुगली फेंकते हुए दिल्ली से लेकर महाराष्ट्र तक सनसनी मचा दी है। मुंबई में अपनी आत्मकथा विमोचन के दौरान शरद पवार ने कहा कि मेरे साथियों, भले ही मैं अध्यक्ष पद से हट रहा हूं, लेकिन मैं सार्वजनिक जीवन से रिटायर नहीं हो रहा हूं। मैं लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए 24 घंटे काम करता रहूंगा। संगठनात्मक निर्णय की घोषणा के बाद मैं NCP के वरिष्ठ नेताओं की एक समिति का सुझाव देता हूं, जो भविष्य की कार्यवाही के साथ साथ यह भी तय करेगी कि किसे क्या जिम्मेदारी मिलेगी। इस समिति में शामिल होंगे प्रफुल्ल पटेल, सुनील तटकरे, पीसी चाको, नरहरि जिरवाला, अजित पवार, सुप्रिया सुले, जयंत पाटिल, छगन भुजबल, दिलीप वलसे पाटिल, अनिल देशमुख, राजेश टोपे, जितेंद्र आव्हाड, हसन मुशरीफ, धनंजय मुंडे, जयदेव गायकवाड़ और पार्टी के फ्रंटल सेल के प्रमुख। शरद पवार का ये बयान हमें उनकी बेटी सुप्रिया सुले के उस बयान को याद दिलाती है जो उन्होंने 19 अप्रैल को दिया था। सुप्रिया सुले ने कहा था कि अगले 15 दिनों में होंगे दो राजनीतिक धमाके। निश्चित रूप से सुप्रिया सुले का संकेत इसी ओर था। हालांकि उनका दूसरा कथित धमाका अभी भी भविष्य में छिपा हुआ है।